नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं ClickToday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना की राशि को लेकर के, और जिन भी छात्राओं का अभी तक के जो है आवेदन नहीं हुआ है या फिर अभी उनका नाम जो है पोर्टल के ऊपर नहीं आया है, इसके बारे में पूरी जानकारी आपको हम देने वाले हैं। सबसे पहले जो है कुछ क्वेश्चंस के हम आंसर कर देते हैं। कुछ छात्राओं ने पूछा कि हम ओपन यूनिवर्सिटी से अपना जो ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हैं तो क्या हमें भी पचास हज़ार की राशि मिलेगी? तो देखिए, बिहार में जो भी ओपन यूनिवर्सिटीज़ है, नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी हो गई, इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटीज़ हो गई, तो इन सभी को जो है इस योजना का लाभ मिलेगा। ठीक है, आप बस आ, अपना डॉक्यूमेंटेशन जो है पूरा करके रखिए। इग्नू की जो भी छात्राएं हैं उनको मैंने पूर्व में भी बोला था कि आपका जहाँ पर भी जैसे आपका सेंटर आपने चूज़ किया होगा, दरभंगा सेंटर होगा, पटना होगा, जहाँ पे भी आपने चूज़ किया होगा, वहाँ से एक बार कंफर्म कर लेंगे कि आपका जो नाम है वो पोर्टल के ऊपर कब तक के ऐड किया जाएगा, जो भी छात्राएं 2023 में उत्तीर्ण हुई हैं। और इसमें एक चीज़ मैं बता देना चाहता हूँ, एक चार दो हज़ार इक्कीस से लेकर के तीन नौ दो हज़ार तेईस के बीच में जिनका भी रिजल्ट आया है उन सभी छात्राओं को जो है apply करने का मौका जो है इसी बार दिया जा रहा है। बस आपका नाम जो है पोर्टल के ऊपर होना चाहिए। नाम चेक करने के लिए आपको मैंने पूर्व में कई बार बताया भी है कि कैसे चेक करते हैं, फिर भी आज इसके वीड-, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपना नाम जो है चेक कर सकती है। आपके मार्कशीट के ऊपर सीरियल नंबर दिया होगा, जो ओपन यूनिवर्सिटी से हैं या फिर महात्मा गांधी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से हैं, जो सीरियल नंबर ना आपका दिया होगा वही आपका मार्कशीट नंबर हो जाता है। ये कुछ यूनिवर्सिटीज़ की जो है मार्कशीट के ऊपर ऐसा रहता है प्रिंटेड। हालांकि बिहार विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर की बात कर ले, एल एन एम यू की बात कर ले, उन सभी के मार्कशीट के ऊपर मार्कशीट नंबर एक अलग से प्रिंटेड होता है, तो वो उनका मार्कशीट नंबर बन जाता है। अब आप बताइए कि आपके पास मार्कशीट का हार्ड कॉपी है कि नहीं है, क्योंकि मार्कशीट के हार्ड कॉपी के ऊपर ही सारा कुछ प्रिंटेड रहता है और उसी से आपका जो है ये apply वाला प्रोसेस जो हो पाता है। देखिए, जो अपडेट था पहले कि इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक जो है सभी छात्राओं का नाम जो है अपलोड कर देना और आवेदन का भी अंतिम तिथि इकतीस बारह दो हज़ार तेईस ही था। तो अब बीच में क्या हुआ कि छात्राओं का जो नाम ऐड करने वाला जो पोर्टल था वो शिक्षा विभाग की तरफ से बंद कर दिया गया, जिसके वजह से कई सारी छात्राओं का नाम जो है उसके ऊपर ऐड नहीं हो पाया। अब जो है जैसा कि बताया जा रहा है कि जनवरी में एक बार फिर से जो है पोर्टल को ओपन किया जाएगा, छात्राओं के नाम जो ऐड नहीं हो पाए थे वो नाम ऐड किए जाएंगे। उसके बाद छात्राएं जो है अपना आवेदन का अंतिम प्रारूप जो है दे पाएंगी। अब वो चाहे इग्नू की हो, चाहे वो बिहार विश्वविद्यालय की हो, चाहे फिर दूसरे किसी विश्वविद्यालय की हो, आप जब कभी भी जो अपना स्नातक उत्तीर्ण की है, बस डेट जो दिया हुआ है एक चार दो हज़ार इक्कीस से लेकर के तीन नौ दो हज़ार तेईस के बीच में आपका रिजल्ट आया हुआ होना चाहिए। और अगर आपका नाम नहीं रहा होगा और अभी तक आपने स्नातक जो पूरी तरीके से क्लियर कर लिया है, तभी जो आपका नाम ऐड होगा और आपको आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। अब हम कुछ डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर बात कर लेते हैं। कुछ छात्राओं का कहना है कि हमारे पास आवासीय प्रमाण पत्र तो है लेकिन 2017 का है, 16 का है, तो क्या ये चलेगा? तो जी नहीं, ये आपका आवासीय प्रमाण पत्र बिल्कुल भी नहीं चलेगा। आपको एक नया आवासीय प्रमाण पत्र अपने ब्लॉक लेवल पे apply करना है। आप ऑनलाइन के माध्यम से भी कर सकते हैं, आरटीपीएस के वेबसाइट के थ्रू। आप अपना जो भी है ब्लॉक है उसको चूज़ करेंगे और आप apply करेंगे। apply करने के बीस दिन के भीतर भीतर आपका जो आवासीय प्रमाण पत्र बन जाता है, अगर आपका डॉक्यूमेंट सही रहता है तो। मैं हमेशा आपको ये सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप जो है अपना आधार कार्ड अपलोडिंग वाला जो है प्रक्रिया करके अपना आवासीय प्रमाण पत्र apply करिए, ठीक है। ओटीपी के थ्रू जब करती हैं आप तो कई बार वो रिजेक्ट होने का चांसेस रहता है, क्योंकि उसमें ब्लॉक वेरिफिकेशन में आपको बुलाया जाता है तो उसमें समस्याएँ आती हैं। अब ये क्या चीज़ है, आपको अगर नहीं समझ में आ रहा होगा तो एक अलग हम वीडियो बना करके बता देंगे कि आवासीय प्रमाण पत्र के लिए आपको आवेदन कैसे करना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको आगे वाले वीडियोज़ में बताया जाएगा। तो आवासीय प्रमाण पत्र आपका करेंट ईयर का बना होना चाहिए या फिर 2022-23 का बना होगा तो भी चलेगा, ठीक है। क्योंकि साल जैसे जैसे बदल रहा है तो आपको मैं यही सजेस्ट करूँगा कि करेंट ईयर वाला ही आवासीय प्रमाण पत्र आप दीजिए। छः महीना जो है वैलिड रहता है ब्लॉक वाला आवासीय प्रमाण पत्र, उसके बाद उसको फिर रिन्यू कराना होता है। हालांकि इस केस में आपको पिछले साल का भी चलेगा, 2022 का भी चलेगा, कभी-कभी 21 तक का भी जो है चल रहा है। बस उस पर जो आपका आवासीय प्रमाण पत्र संख्या बी आर सी सी ओ करके लिखा हुआ होना चाहिए, तभी वो जो है मान्य है, क्योंकि ये नया वाला फॉर्मेट में इसी प्रकार का आवासीय प्रमाण पत्र बन रहा है। दूसरी चीज़ कि आप यहाँ के अस्थायी निवासी होनी चाहिए, अस्थायी निवासी नहीं होनी चाहिए। फिर आपका जो है एक और बात कि आपका जो BANK Account है वो एक तो सीडेड होना चाहिए यू आई डी I के वेबसाइट से। बैंक सीडिंग कहने का मतलब है कि आधार से खाता लिंक नहीं, बैंक सीडिंग एक अलग प्रोसेस है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का। जब भी कभी गवर्नमेंट किसी भी प्रकार का सब्सिडी या कोई फंड प्रोवाइड करा रही होती है स्कॉलरशिप वगैरह वाला, तो उस केस में आपका डीबीटी चेक किया जाता है कि आपका जो खाता आपने आवेदन के दौरान दिया है वो खाता डीबीटी से लिंक है कि नहीं, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र से लिंक है या नहीं। अगर नहीं होता है तो उस केस में आपका पैसा जब चलता है तो वो फिर रिवर्सल आ जाता है और आपका अमाउंट जो है आपके खाते में क्रेडिट नहीं हो पाता है। हालांकि पिछले वर्ष ये भी हुआ कि कुछ छात्राओं ने मान लीजिए कि एसबीआई का जो है अकाउंट दिया, लेकिन उनका डीबीटी जो है पंजाब नेशनल BANK से लिंक था, तो वो पंजाब नेशनल वाले ही खाते में ही पैसा चला गया। तो पिछले साल ये भी हुआ, बट इस साल से जो है ध्यान दिया जा रहा है, जिन भी छात्राओं का डीबीटी होगा उनको ही पेमेंट किया जाएगा, जिनका नहीं होगा उनका रिजेक्ट कर दिया जाएगा, दोबारा से बोला जाएगा आवेदन करने के लिए, और उसमें कितना टाइम लगेगा ये कोई नहीं बता सकता है। तो एक बार डीबीटी अपना STATUS CHECK कर लीजिएगा, वो चेक करने के लिए आपको हम बता देते हैं कैसे करना है। तो ये सारा जो है आप जानकारी रखिए। और जो छात्राएं फर्स्ट डिवीज़न है, जो छात्राएं सेकेंड डिवीज़न है, उनको भी इस योजना का लाभ मिलेगा, इसलिए ये खासा ध्यान रखेंगे। जो विवाहित है, जो अविवाहित है, उन दोनों को ही जो इस योजना का लाभ मिलेगा। बशर्ते जो छात्रा विवाहित है उनका जो आवासीय प्रमाण पत्र होगा वो उनके फादर के यहाँ का ही होना चाहिए, क्योंकि वो वेरिफिकेशन जब होता है तो वो आपके फादर के एड्रेस से ही होता है, आपके फादर के नेम से ही होता है और मदर के नेम से ही होता है, ठीक है। आवासीय प्रमाण पत्र पर ये सब कुछ अंकित होता है, ठीक है, ये चीज़ आप देख लीजिएगा। इनकम सर्टिफिकेट वगैरह की कोई भी ज़रूरत नहीं है, इसलिए ये वाले जो सवाल जिन्होंने किया है वो निश्चिंत रहिए, इनकम सर्टिफिकेट नहीं लगता है। आप जनरल कैटेगरी से हैं, S C, S T, O B C जिससे भी हैं, आप सभी को इस योजना के लाभ मिलेगी। बस बिहार के रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आपको जो है स्नातक उत्तीर्ण की होनी चाहिए। अब चलिए बात करते हैं कि आपको अपना डीबीटी वाला कैसे चेक करना है। तो देखिए, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र चेक करने के लिए आपको गूगल पे आना है। गूगल पे आने का जब ClickToday सर्च करेंगे, पहला वेबसाइट आएगा, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है हमारा ऑफिशियल वेबसाइट आपको खुल करके सामने आ जाएगा। यहाँ पे ये सर्च बार पे आप क्लिक करिएगा और सीधा जो है डी बी टी लिखिएगा और सर्च कर दीजिएगा। जैसे आप डी बी टी लिख करके सर्च करिएगा तो आपको नीचे जो है एक हमारा पोस्ट जो है खुल करके आएगा। ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र चेक का जो है पोस्ट है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। क्लिक करने के बाद जो है आप आगे बढ़िएगा। जैसे ही आप आगे बढ़िएगा तो नीचे जो है आपका दिया हुआ है, यहाँ पे एक चीज़ अंकित है, सभी छात्राओं को सूचित किया जाता है कि जिनका भी आधार अपने बैंक खाता से सीडेड यानी डीबीटी के लिए नहीं है, वो बैंक से तुरंत संपर्क करें, क्योंकि आधार सीडिंग और खाता से आधार लिंक अलग चीज़ें हैं। जि, जिनका भी BANK Account आधार से सीडेड नहीं है उनका भुगतान नहीं किया जाएगा। इसीलिए आप एक बार आधार सीडिंग देख लेंगे, अगर नहीं होगा तो बैंक जाएंगे, कुछ इस प्रकार का फॉर्म मिलेगा, ये भर करके आप जमा करिएगा, वो आपका सात दिन के भीतर सीड कर देंगे। यू आई डी I के जो वेबसाइट है उसका लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, क्लिक here करिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो है आपको एक लॉगिन का ऑप्शन भी मिलेगा। इस लॉगिन के ऑप्शन से भी आप आधार नंबर, कैप्चा कोड और ओटीपी फिल करते हुए जो है चेक कर लीजिएगा कि सीडेड है कि नहीं है। दूसरा चीज़, आप यहाँ पे नीचे जो है एक बैंक सीडिंग का डायरेक्ट STATUS भी दिख रहा है, बैंक सीडिंग STATUS, इसके ऊपर क्लिक करिएगा और यहाँ से भी आप चेक कर सकती हैं। हालांकि मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप आधार लॉगिन करके जो है अपना बैंक सीडिंग STATUS चेक करिएगा। यहाँ पे लॉगिन पे जाइएगा, लॉगिन पे जाने के बाद आधार नंबर एंटर करिएगा, captcha code, send OTP, send OTP का जो ओटीपी आएगा उसको लिख, यहाँ पे लिख दीजिएगा, लॉगिन कर लीजिएगा। देख लीजिएगा कि कौन सा BANK Account आपका बैंक से सीडेड है, तो आप जो है वही बैंक खाता दीजिएगा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के दौरान। तो ये तो हो गया आपका कि डीबीटी कैसे आपको चेक करना है। अब रही बात कि आपको अपना नाम हमेशा कैसे चेक करते रहना है, तो यहाँ पे आइएगा सर्च बार पे medhasoft लिखिएगा, उसके बाद आप सर्च करिएगा। सर्च करने के बाद जो नीचे आप स्क्रॉल करके आइएगा, उनतीस मार्च वाला पोस्ट जो है हमारा खोलिएगा। ये ओपन करने के बाद आपको सारे लिंक यहाँ पे आपको नीचे मिल जाते हैं, जिसमें कि आप अपना name check list, registration link, payment link, जिनका यूज़र id password नहीं आया वो यूज़र id password वाले पे क्लिक करके अपना यूज़र id password मंगा लेंगे। नेम चेक के लिए जो आप यहाँ पे आकर के अपना यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करिएगा, आपका अगर ओपन यूनिवर्सिटी हो तो ओपन यूनिवर्सिटी करिएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपका यूनिवर्सिटी का रहा होगा वो एंटर करिएगा, मार्कशीट नंबर जो आपका रहा होगा या फिर सीरियल नंबर जो आपका रहा होगा, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटी का सीरियल नंबर से भी चेक हो रहा है। सर्च करके चेक कर लीजिएगा, रिजल्ट अवेलेबल जैसे दिखेगा तो आप रजिस्ट्रेशन वाले लिंक पे जा करके अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा, जिससे कि आपको अभी देखिए यहाँ पे portal is close for registration, आप रजिस्ट्रेशन फ़िलहाल नहीं कर सकती हैं। जैसे ही ये पोर्टल ओपन हो जाएगा उसके बाद जो है आपको फिर दोबारा से मौका दिया जाएगा। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के लिए फ़िलहाल बंद है और आपका नाम भी अभी फ़िलहाल ऐड नहीं हो पा रहा है, तो आगे जो नोटिस आएगा उसके बाद हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको क्या-क्या करना है। फ़िलहाल के लिए सब कुछ क्लोज़ कर दिया गया है, लेकिन जनवरी के 20 तक कोई ना कोई नोटिस आने के चांसेस है। 20-21 तक नोटिस देखने को मिल जाएंगे आपको। जैसे ही आएंगे ClickToday YouTube channel आपको टाइम टू टाइम update देता रहेगा और आपको बताता रहेगा कि कैसे आगे क्या-क्या करना है। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार का सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके पूछ लीजिए। तब तक के लिए चलते हैं, धन्यवाद।